हे गाइस मैं आप सभी का स्वागत करता हूं आपके YouTube channel Gardening Paradise पर और आशा करता हूं आप सभी अच्छे से होंगे। तो आज हम April में आसानी से उग सकने वाले चौदह खूबसूरत पौधों के बल्ब के बारे में बात करते हैं। यदि आप अपने बगीचे में कुछ फूलों का आकर्षण जोड़ने के लिए उत्सुक हैं तो आप सही जगह पर आए हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो आगे बढ़ने से पहले मेरी एक छोटी सी रिक्वेस्ट कि मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और उसके बाद जो बेल का आइकन आता है उसे भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि आपको मेरे हर आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। April गर्म मौसम की शुरुआत का प्रतीक है, जो इन बल्बों को ज़मीन में लगाने का आदर्श समय है। बल्ब प्रकृति के छोटे खजाने हैं, जब वे खिलते हैं तो रंग और सुंदरता का वादा करते हैं। आज हम कुछ शानदार बल्बों के विकल्पों का पता लगाएँगे जो April में लगाए जाने पर फलते फूलते हैं। आइए राजसी Rajnigandha से शुरुआत करें। सुगंध के स्पर्श के लिए इन बल्बों को लगाने पर विचार करें। ये नाजुक सफ़ेद फूल अपनी मादक सुगंध और सुंदर उपस्थिति के लिए जाने जाते हैं। मीठी सुगंध से भरे बगीचे के लिए April में Rajnigandha के बल्ब लगाएँ। April में बोने के लिए Canna Lily एक और शानदार विकल्प है। अपने घने पत्तों और जीवंत फूलों के साथ Canna Lily किसी भी बगीचे में एक उष्णकटिबंधीय स्वभाव जोड़ती है। आकर्षक सुंदरता के लिए April में Canna Lily के बल्ब लगाएँ। नाटकीयता के स्पर्श के लिए Crocosmia के बल्ब लगाने पर विचार करें। ये ज्वलंत फूल अपने जीवंत रंगों और धनुषाकार तनों के लिए जाने जाते हैं। आकर्षक फूलों से भरे बगीचे के लिए April में Crocosmia के बल्ब लगाएँ। Agapanthus, जिसे Lily of Nile के नाम से भी जाना जाता है, किसी भी बगीचे के लिए एक शानदार विकल्प है। अपने लंबे पतले तनों और ग्लोब के आकार के फूलों के साथ Agapanthus बल्ब आपके बगीचों में सुंदरता और आकर्षण जोड़ते हैं। सुंदर फूलों से भरे बगीचे के लिए April में Agapanthus के बल्ब लगाएँ। सुंदरता के स्पर्श के लिए Zephyranthes के बल्ब लगाने पर विचार करें। इन्हें rain lily के नाम से भी जाना जाता है। ये सुंदर फूल बारिश की फुहारों की पुकार पर खिलते हैं, जो आपके बगीचे में एक जादुई स्पर्श जोड़ते हैं। मनमोहक फूलों से भरे बगीचे के लिए April में rain lily के बल्ब लगाएँ। अपने सुंदर आकार और आश्चर्यजनक फूलों के साथ Calla Lily किसी भी बगीचे में परिष्कार का स्पर्श जोड़ती है। सुंदरता और आकर्षण से भरे बगीचे के लिए April में Calla Lily के बल्ब लगाएँ।
इसके बाद हमारे पास खूबसूरत Amaryllis Lily है। अपने बड़े तुरई के आकार के फूलों और जीवंत रंगों के लिए जाने जाने वाला Amaryllis Lily निश्चित रूप से आपके बगीचे में आकर्षण का केंद्र बनेगा। शानदार पुष्प प्रदर्शन के लिए April में इनके बल्ब लगाएँ। रंग और बनावट में विविधता लाने के लिए Caladium के बल्ब लगाने पर विचार करें। अपने जीवंत पत्ते और अनूठे पैटर्न के साथ Caladium किसी भी बगीचे के लिए ज़रूरी है। बोल्ड और सुंदर पत्तियों से भरे बगीचे के लिए April में Caladium के बल्ब लगाने पर विचार करें। यदि आप अनोखे और विदेशी फूलों के प्रशंसक हैं तो Football Lily एक आदर्श विकल्प है। अपने असामान्य आकार और आकर्षक रंगों के साथ Football Lily किसी भी बगीचे में नाटकीयता का स्पर्श जोड़ती है। बातचीत शुरू करने वाले फूलों से भरे बगीचे में April में Football Lily के बल्ब लगाएँ। उग्र रंगों के विस्फोट के लिए Flame Lily के अलावा कहीं और ना देखें। अपने जीवंत लाल और नारंगी फूलों के साथ Flame Lily किसी भी बगीचे में गर्मी और ऊर्जा जोड़ती है। चमकदार सुंदरता से भरे बगीचे के लिए April में Flame Lily के बल्ब लगाएँ। Kaempferia, जिसे Peacock Ginger के नाम से भी जाना जाता है, अपने आकर्षक पत्ते और नाजुक फूलों के साथ एक बेशकीमती विकल्प है। विदेशी आकर्षण और उष्णकटिबंधीय स्वभाव से भरे बगीचे के लिए April में Kaempferia के बल्ब लगाएँ। Lycoris, जिसे Surprise Lily या नेकेड लेडी के नाम से भी जाना जाता है, एक अनोखा और आकर्षक बल्ब है। अपने लंबे तनों और तुरई के आकार के फूलों के साथ Lycoris किसी भी बगीचे में चमक का स्पर्श जोड़ते हैं। आनंददायक आश्चर्यों से भरे बगीचे के लिए April में Lycoris के बल्ब लगाएँ। Gloxinia के बल्ब अपने बड़े बेल के आकार के फूलों और जीवंत रंगों के लिए जाने जाते हैं। आश्चर्यजनक फूलों से भरे बगीचे के लिए April में Gloxinia के बल्ब लगाएँ, जो निश्चित रूप से प्रभावित करेंगे। अंतिम लेकिन महत्वपूर्ण, हमारे पास Crinum Moorie है। अपने लंबे पतले तनों और नाजुक फूलों के साथ Crinum Moorie किसी भी बगीचे में सुंदरता का स्पर्श जोड़ते हैं। शाश्वत सुंदरता से भरे बगीचे के लिए April में Crinum Moorie के बल्ब लगाएँ। बल्ब को लगाने से पहले अच्छी जल निकासी वाली मिट्टी और धूप वाली जगह चुनना सुनिश्चित करें। बल्बों को अनुशंसित गहराई पर लगाएँ, उन्हें अच्छी तरीके से पानी दें और मिट्टी में नमी बनाए रखें। उचित देखभाल और ध्यान के साथ यह बल्ब आपको रंग और सुंदरता के शानदार प्रदर्शन से पुरस्कृत करेंगे।
और इस तरह आपके पास है April में लगाए जा सकने वाले बल्ब की सूची। चाहे आप अनुभवी गार्डनर हो या अभी शुरुआत कर रहे हो, ये बल्ब निश्चित रूप से आपके बगीचे में सुंदरता और आकर्षण जोड़ देंगे। यदि आपको ये वीडियो उपयोगी लगा तो इसे लाइक करें, अधिक बागवानी युक्तियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और April में लगाए जाने वाले अपने पसंदीदा बल्बों को नीचे कमेंट्स में साझा करें। हैप्पी गार्डनिंग और मैं आपसे अपने अगले वीडियो में मिलूंगा।